रूई जैसा मुलाइम स्पंज केक बनाना सीखे, घर पे रूई जैसा मुलाइम स्पंज केक कैसे बनाएं। आज मैं आपको बताऊंगी कि स्पंज के जैसा मुलाइम केक हम तर कैसे बना सकते हैं। इसे बनाने में हमें ज्यादा से ज्यादा 35-40 मिनट लगेगा और ये बन कर तैयार हो जाएगी तो चली हम केक को बनाना शुरू करते हैं सामगरी, बटर, 200 ग्राम चीनी, 100 ग्राम पाउडर, अंडा, 3 मैदा, 100 ग्राम बेकिंग पाउडर, 1 चमच वनीला एसेंस 1 चमच दूद, 50 ग्राम ध्यान दे, चीनी को पाउडर बनाने के लिए, मिक्सी में उसे पीस ले केक बनाने की विधी, फन, सबसे पहले एक बड़ा कटोरा ले ले और उसमें बटर को डाल दे और उसमें आधा चीनी पाउडर ढाल कर उसे ग्राइंड करें अगर आप सारे चीनी पाउडर एक साथ डालेंगे, तो उसे ग्राइंड करने पे परिशानी होती है 2 फिर उसमें बाकी की चीनी डाल दे और उसे 5-7 मिनट तक ग्राइंड करे 3 फिर उसे एक अठा कर ले और उसे फिर से 5 मिनट तक ग्राइंड करे 4 फिर क्रीम को हम चेक करे की चीनी अच्छे से मिल गई है या नहीं अगर नहीं तो उसे थोड़ी देर और ग्राइंड करेंगे 5 फिर उसमें अंडे को तोड़ कर डाल ले और फिर से उसे ग्राइंड करे 6 और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे हमारी क्रीम फैलने लगी है 7 अब उसमें वनीला एसेंस डाल दे और उसे मिलाए 8 अब हम एक दूसरे कटोरे में मैदा ले लेंगे और उसमें बेकिंग पाउडर डाल कर मिला दे 9 फिर हमारे पहले वाले क्रीम में डाल दे और उसे मिलाए 10 फिर उसमें थोड़ा सा दूद को डाल दे और उसमें मिला इच्छे से मिलाए 11 फिर हम एक इंटेनर लेंगे और उसमें थोड़ा सा बटर या घी चारों तरफ लगा लेंगे 12 फिर उसमें थोड़ा सा मैदा डाल कर उसे चारों तरफ फैला दे उसे हाथ से बिलकुल न छोए 13 फिर उसमें बटेर डाल दे और उसे हलका पटकते हुए बैठा दे ऐसा करने से बैटर के अंडर जो भी बॉस गैस होंगे वो बहार आ जाता है 14 फिर उसे 160 सेलसिस पे 35 मिनट तक ओवन पकाई 15 35 मिनट के बाद केक को बहार निकले और उसके अंदर कोई नुकीली चीज अंदर डाल कर देखे कर वो चिकनी निलक गई तो केक पक गई है अब उसे ठंडा होने के लिए छोड़ दे 16 अब हम उसे किसी प्लेट पे निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कि हमारी केक कितनी अच्छी पकी है 17 जैसा आप देख सकते हैं केक देखने में कितनी स्पॉंजी दिख रही है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है और हमारी केक बनकर तयार हो गई है इसे किसी प्लेट में निकाल ले और उसे सर्व करें सुझाओ चीनी को बटर में सारे एक साथ नहीं डाले अगर आप सारे चीनी पाउडर एक साथ तालेंगे तो उसे ग्राइंड करने पे परिशानी होती है अगर आप हाथ पे चेक करेंगे तो क्रीम मैं एकदम सौफ्ट होगी आप चाहे तो केक को ओवन के बजाए कुकर पे भी बना सकते हैं अगर आपका केक चिकना नहीं कटता है तो उसके लिए चाकू तो थोड़ा सा गरम करके फिर काटे केक बहुत अच्छा कटेगा तो कैसी लगी मेरी रूई जैसा मुलाइम स्पंच केक रिस्पी मुझे विश्वास है कि आपको ये रिस्पी बहुत पसंद आई होगी इसे रिस्पी से चुड़ी आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स पे पूछ चकते हैं